Hello and welcome to our YouTube preparation channel. दोस्तों मैं रुबेल और मैं आज आप सबके लिए current affairs MCQ questions लेके आया हूँ। सो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अपकमिंग जो b.ed entrance exam 2022 Assam university silchar का होगा, उसके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा खास है। सो आप लोगों में से जो लोग ये entrance exam दे रहे हैं उनके लिए ये वीडियो तो बहुत इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ दूसरे competitive exam के प्रिपरेशन के रिगार्डिंग भी ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उनका भी हेल्प होगा और मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा कि मेरा वीडियो इतना व्यूज़ आता है, उसके बाद लाइक्स आता है। सो इसलिए मैं भी और ज़्यादा वीडियोस अच्छा बनाऊंगा। सो शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, यानी question number one, who has become the fifteen president of India. ध्यान रखना ये जुलाई 2020 का, जु, जुलाई 2022 का, सॉरी जुलाई 2022 का current affairs है। सो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, ध्यान रखना। So who has become the fifteenth president of India, Bharat के पंद्रहवें राष्ट्रपति कौन बने? सो सबको बताए, इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी द्रौपदी मुर्मू। सो उनका मतलब ये फिफ्टीन प्रेसिडेंट, फिफ्टीन नंबर याद रखना, ऐसे क्वेश्चन भी आ सकता है। अब ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा Droupadi Murmu is dash president of India fifteen sixteen seventeen ऐसे दे देगा। सो राइट आंसर होगा fifteen president of India. Question number two, in which year India has been selected to host ICC women's cricket world cup. Bharat, Bharat को किस वर्ष में आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप का मेजबान के रूप में चुना गया? सो 2020, 2018, 2024, option B 2025। So right answer है option B, sorry option D 2025। Question number three, when is death anniversary of doctor APJ Abdul Kalam? Doctor APJ Abdul Kalam की पुण्यतिथि कब है? 8 जुलाई, 27 जुलाई, 18 जून, 27 मई। सो राइट आंसर है ऑप्शन बी यानी 27 जुलाई। Question number four, which country launch its space station called Ventia module? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वेंटिया मॉड्यूल। किस देश ने वेंटिया मॉड्यूल नामक अपना अंतरिक्ष स्टेशन लॉन्च किया? बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सो ये किसी भी competitive exam में आ सकता है। Ventia module, China, America, Russia, Australia. So right answer है ऑप्शन ए चाइना, ध्यान रखना। सो ये स्पेस स्टेशन है, उसका नाम है वेंटिया, जो चाइना ने लॉन्च किया। Next question, who who is the managing director and CEO of NSE in 2022? So 2022 में एनएसई के प्रबंधक निर्देशक और सीईओ कौन है? Option A Vikram Limaye, option B M S Chitra Ramakrishna, option C Ashish Kumar Chauhan, option D Doctor mister Girish Chandra Chaturvedi. So right answer है option C Ashish Kumar Chauhan. Next question, when is celebrated World Brain Day? विश्व मस्तिष्क दिवस कब मनाया जाता है? Twelve September, twenty second July, nine May, sixteen July. So right answer है option B twenty second July. Next question, when was launch the Prime Minister Vaya Vandana Yojana? प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना कब शुरू की गई? 2010, 2022, 2019, 2027। So right answer है 2017, 27 नहीं 2017, यानी ऑप्शन डी 2017। 2017 में पीएम वाया वंदना योजना लॉन्च किया। सो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना इस जो योजना है उसका मीनिंग क्या है, इसमें आ, कौन से चीज़ कवर करते हैं, किसको किसको कवर करते हैं। सो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताना क्योंकि ये आपका टास्क है। Next question, who became the Prime Minister of Kuwait in 2022? 2022 में कुवैत के प्रधानमंत्री कौन बने? Option A Sheikh Ahmad Nawaf Al Ahmad Al Sabah, option B Jaber ul Mubarak Al Hamad Al Sabah, option C Sabah Al Khalid Al Sabah, option D Nasir Al Mohammad Al Sabah. So right answer है option A Sheikh Ahmad Nawaf Al Ahmad Al Sabah. Next question, India sign India sign an MOU with which country for the reintroduction of cheetah and wildlife conservation? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत ने किस देश के साथ चीता और वन्यजीव वार्तालाप को फिर से शुरू करने के लिए एक समझौता यानी एमओयू ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? Option है China, Australia, Namibia, Switzerland. Right answer है ऑप्शन सी नामीबिया, ध्यान रखना। Next question, who is the first Indian to win the silver medal at the World Athletic Championship? विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाला है पहले भारतीय कौन है? So option A Shivpal Singh, option B Raghav Heda, option C Annu Rani, option D Neeraj Chopra. Right answer है option D Neeraj Chopra. Next question, when is celebrated Kargil Vijay Diwas in India? Bharat में कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? 26 जुलाई, 12 मई, fifth April, 25 August. तो राइट आंसर है option A 26 July. Next question, in which state 36 edition of the National Game 2022 was held? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय खेल 2022 का 36 संस्करण किस राज्य में आयोजित हुआ? सो इसका राइट आंसर है option B Gujarat. Next question, what is the name of the submarine which has decommission from the Indian Navy on 16 July 2022? उस पनडुब्बी का नाम बताइए जिसे 16 जुलाई 2022 में भारतीय नौसेना से सेवामुक्त किया गया। INS Kalvari, INS Ranjit, option C INS Arihant, option D INS Sindhudhvaj. So right answer है option D INS Sindhudhvaj. Next question, Where was the first case of monkey pox monkey pox found in India? Monkey pox का पहला मामला भारत में कहाँ पे मिला? सो राइट आंसर है ऑप्शन सी केरला। सो आज के लिए इतना ही। हम लोग दो पार्ट में आ, जो जुलाई का current affairs कवर करेंगे। सो आज ये फर्स्ट पार्ट है जुलाई current affairs का। सो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग बाकी क्वेश्चन करेंगे। So thank you so much.